ईश्वर सीमाओं में नहीं बढ़ता, ना वो जन्म लेता है, ना उसका अंत होता है। वह काल से परे अकाल है। सदियों पहले भारत की फिजाओं में ये वचन गूंजे और सिख धर्म का जन्म हुआ। जहाँ जहाँ सिख गुरुओं के चरण पड़े वह धरती तीर्थ बन गई। हजूर साहिब वाहिगुरु जी के सच्चे खालसा श्री गुरु गोबिंद सिंह जी साहिब का बसेरा है। इसी धरती को उन्होंने अपनी अंतिम कर्म भूमि चुना था। Maharashtra के औरंगाबाद नगर से लगभग 270 किलोमीटर दूर गोदावरी नदी के तट पर स्थित नांदेड़ सारे संसार की आस्थाओं का प्रतीक श्री गुरु गोबिंद सिंह जी साहिब का पावन तीर्थ स्थल है। लगभग 300 साल पहले दसवें गुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह जी साहिब के चरण यहाँ पड़े थे। तब से लेकर आज तक Shri Hazur Sahib की इस चौखट पर सारी दुनिया अपना सर झुकाती आ रही है। संवत 1723 दिन इतवार, स्थान पटना, नौवें गुरु श्री गुरु तेग बहादुर साहिब जी के घर बालक गोविंद राय का जन्म हुआ। जब बालक गोविंद राय अपने बचपन की अटखेलियाँ कर रहे थे, उस वक्त उनके पिता गुरु तेग बहादुर साहिब जी एक अद्भुत बलिदान की तैयारी में थे। मुगल सल्तनत के हाथों शहीद होने से पहले उन्होंने गुरु गद्दी अपने पुत्र गोविंद राय को सौंप दी और इस प्रकार गुरु गोबिंद सिंह जी वाहिगुरु जी के भेजे दसवें गुरु कहलाए। श्री गुरु गोबिंद सिंह जी का जीवन आदर्श और आत्मसम्मान की कहानी है। वे जीवन भर सत्य और न्याय के लिए संघर्ष करते रहे, यहाँ तक कि इस लड़ाई में उन्होंने अपने पूरे परिवार का बलिदान भी दे दिया। मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर के साथ गोलकुंडा जाते समय वे नांदेड़ रुके और यहीं के होके रह गए। यहीं पर उनके दुश्मनों ने घात लगाकर उन पर हमला किया, जिसका गुरु साहब ने मुंह तोड़ जवाब दिया। लेकिन इस हमले में गुरु साहब जख्मी हो गए। तब गुरु साहब ने अपने सिखों को एकत्र कर ऐलान किया कि उनके बाद गुरु ग्रंथ साहिब जी को ही अपना ग्यारहवां गुरु माना जाए। आज्ञा भई अकाल की, तभी चलायो पंथ, सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ। ऐसी आज्ञा दे गुरु साहिब इस सांसारिक देह को छोड़कर अपने अकाल पुरख में विलीन हो गए। अंगीठा साहिब गुरु साहिब का अंतिम स्थल है। यहाँ पर आज भी गुरु साहिब की निशानियाँ मौजूद हैं। गुरु साहिब जी के शस्त्र, उनकी कृपाण, उनकी कलगी, ये सब हमें उस महान संत, महान गुरु की याद दिलाते हैं। यहाँ पर निशान साहब भी दो हैं। कहा जाता है इसमें एक निशान साहब जहाँ पहले पेड़ था, गुरु साहब वहाँ पर अपना घोड़ा बांधा करते थे। हजूर साहब गुरु साहब के प्रति आस्थाओं का मौन साक्षी है। गुरु साहब ने इस धरती के कण कण को अपने स्पर्श से पावन किया है। वह जहाँ जहाँ से गुजरे उनके पीछे कहानियाँ छूटती गईं और इन कहानियों की नींव पर पवित्र गुरुद्वारे बनते गए। गुरु साहब की यादें, उनकी निशानियाँ, उनके वचन तब तक रहेंगे जब तक इन संसार में आसमान है, कुदरत है, सूरज है और प्रेम है।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।